लेडी डॉन और कुख्यात गैंग्स्टर काला जठेडी की शादी से पहले दिल्ली पुलिस ने काला जठेडी गैंग के पांच शाप शूटरों को गिरफ्तार किया है दिल्ली पोलिस की special cell ने विदेशी हत्यारों के साथ इन शार्प शूटरों को द्वार का इलाके से दबोचा पोलिस का दावाय की special cell को input मिला था कि काला जठेडी की शादी के पहले हर्याना के रोतक में बड़ी गैंग बॉर होने वाली थी इन शूटरों के कबजे से PX-30 made in China पिस्तॉल P.Bretta made in Italy पिस्तॉल बरामत किये गए है वेशी समय होए गयालों संदेश काली ते आसार मतोप प्रोईजोन अनुभाब करेंनी उल्टो दिके विकास सिंग्ष हो छियात्तोर जनके जेल खाटिये छेन अल्टो दिके अमादेर बोंदी दी रेखा पात्रों सोहो अमादेर पद्दादी सोहो अमादेर जाग्रोतो मात्री मॉन्डोली तादेर उपोरे फुलिस के दिये तिनमूल कॉंग्रेस ने लोगसभ़ चुनाओ के लिए उम्मेद्वारों के नाम का एलान कर दिया है बंगाल की सब ही बयाले सीटों पर ममता ने उम्मेद्वारों के नाम का एलान कर दिया सबसे बड़ा चेरा पुरु क्रिकेटर यूसुफ पठान का जिसे ममता बैनार जी ने बैरामपूर सीट से उम्मेद्वार बनाया है वहीं नुसरत जहां का टिकेट कट गया है और बीजेपी ने भी कुछ सीटों पर उम्मेद्वारों की घोशना कर दिया और अब टी-मसी के उम्मेद्वारों के नाम भी सामने आ चुके है और इसलिए पिक्चर बिलकुल पश्चे मंगाल में क्लियर हो गई है कि लडाई आखिर किस के किस के बीच होती दिखाई दे रही है ये तस्वीर आप देखिए कांधी में शौमिंदू अधिकारी बीजेपी के नेता उत्तमबारी यहाँ पर टी-मसी के नेता हैं तो प्रसून बनर जी उन्हें चुनावती देंगे टी-मसी के उमिदवार के तोर पर जिनके नाम का एलान हुआ है और बंगाउं में शांतनी ठाकूर बीजेपी के उमिदवार बनाए गए और इसी तरह से सौमित्र खां बीजेपी के उमिदवार हैं बिटनुपूर से और सुजाता मंडल खां को टी-मसी की ओर से उमिदवार बनाकर चुनावी मैदान में उतारा गया है और तस्वीर अब साफ होती दिखाई दे रहे कि किस तरह की टकर पश्चिम बंगाल में होने जा रही है टी-मसी के लोगसभा सीटों पर उमिदवारों के एलान पर बीजेपी ने निशाना साधा है और बाहरी लोगों को टिकेट देने का आरो बीजेपी ने लगाया है बंगाली मुस्ल्मान में क्या जोट जीतने की लडने की ताकत नहीं है क्या आप गुजराटी मुस्ल्मान को ला रही है यह तो कैसी शरम करने वाली बाद है बंगाली अंटी बंगाली पार्टी तिनुवल कॉंगरस है मैं यह बात कहूंगा कि हमारी कॉंगरस पार्टी ने हमेशा का है कि हम चाहते हैं कि टीम से के साथ सीट शेरिंग हो बाचित हो सम्मान जनक फॉर्मिला ढूलना चाहें बीच का रास्ता ढूलना चाहें एक तरफा कोई गोष्णा नहीं होना चाहिए यह बात सही है कि हमारे और से भी कुछ बयान आये हैं जो कुछ हमको परिशानी हुई है उन बयानों से पर खुले मन से बड़े दिल से इन बाच्चीत हमें करने चाहिए तो हमारी दिरूबाद हमेशा खुला है हम कहते हैं कि इंडिया जन बंदन को मजबूत करना हमारा कर्टब यह हमारा फर्ज है हमारी प्रादमिक्ता है और वो भी मताब एनर जी कह दे रही थे ममता बनर जी ने अपनी पार्टी टीमसी से क्रिकेटर यूसूफ पठान को लोगसभा का उम्मीदवार बनाया तो इस पर कॉंग्रेस नेता अधिर रंजन चौधी ने ममता बनर जी पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि यूसूफ पठान का सम्मान करना ही था तो उन्हें राजसभा का टिकेट देना चाहिए था या फिर गडबंदन से गुजरात में यूसूफ के लिए एक सीट मांग ले नी सी तो पठान को अगर सम्मानित किये जाते सही धंग से कुछ दिन पहले बंगाल में राजसभा की चुना हुई थी बाहर के लोगों को राजसभा को राजसभा की एमपी बनाये गए अगर यूसूफ पठान को झाल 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 झाल